हेलो दोस्तों, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। और मैं हिमांशु आज आपसे बात करूंगा कि bamboo house के बारे में कि ये क्या होता है, इसका इस्तेमाल क्या कहाँ होता है और ये किस यूज में आता है। तो स्टार्ट करने के पहले थोड़ा सा मैं आपको पीछे ले जाऊंगा। जैसे कि आप जानते होंगे कि बचपन में बहुत लोग देखे होंगे कि हमारे यहाँ बाम्बू का, जिसको हिंदी में बांस कहते हैं, उसके मढ़े बनते थे, कच्चे मकान बनते थे जिसपे बाम्बू का यूज होता था। और जिसका ये एडवांटेज होता था, ये बेनिफिट होता था कि उस पे गर्मी बहुत नहीं लगती थी, मतलब इंसुलेटर का काम करता था वो, कि गर्मी में बहुत गर्म नहीं होता था और ठंडी में भी बहुत ठंडा नहीं होता था। जैसे कि हमको बहुत आनंद मिलता था, बहुत आराम मिलता था bamboo house में। आजकल लोग सीमेंटेड घर मकान बनवा रहे हैं और खुद आप देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं कि बिना एसी के रह नहीं पाएंगे गर्मी में आप। करंट टाइम में अगर आपका सेकेंड फ्लोर या थर्ड फ्लोर पे आपका फ्लैट है या मकान जो भी है, कमरा है, तो आप बिना एसी के नहीं रह सकते। और जो पुराने घर थे, कच्चे मकान थे या bamboo house थे, या जिसको बाम्बू हाट कहते हैं, जैसे मढ़ा कहते हैं, उस पर लोग इजीली नेचुरल हवा के सहारे रह, रह लेते थे, क्योंकि वहां पर गर्मी ज़्यादा नहीं लगती थी। तो आज के इस दौर में भागदौड़ भरी जिंदगी हो गई है सबकी, उस पर पहले की तरह लोग अब नेचुरल चीज़ों से कनेक्ट कर रहे हैं। जैसे उसका कारण एक एग्जाम्पल दे दूं कि पहले कुल्हड़ में चाय आती थी, लस्सी आता था, दही, हम लोग जाते थे शादी ब्याह में तो पानी से लेकर खीर से लेकर दही वगैरह सब कुल्हड़ में आता था, बड़ा टेस्ट आता था उसमें। फिर उसका जगह आ गया आपका प्लास्टिक के गिलास, थर्माकोल के गिलास। और आज उसका क्या रिजल्ट है उस पर जानते हैं, हेल्थ के लिए भी नुकसानदेह है, क्योंकि प्लास्टिक का कुछ न कुछ थर्माकोल का अंश उसमें खाने में आ जाता है, जिससे बहुत सारी बीमारियां होती हैं। और न तो उसमें टेस्ट आता है, कैरी करने में भी गर्म लगता है, जो है हाथ भी जल जाता है। तो आज कल आप खुद देख रहे हैं कि हर जगह मिट्टी के बर्तनों का चलन हो गया है। कुल्हड़ में चाय आ रही है, चाट आपका कुल्हड़ उसका मिट्टी के कटोरे में चाट आ रहा है। बहुत जगह तो हांडी में भी जो है दाल या कोई भी सब्जी या हांडी चिकन वगैरह ये सब आ रहा है। तो कहने का मतलब है कि जो हम लोग चीज़ें पहले की चीज़ें थी वहाँ फिर जुड़ रहे हैं। तो इसी तरह ये भी है कॉन्सेप्ट कि bamboo house का निर्माण आप करवा सकते हैं अपनी आवश्यकता अनुसार। अब कौन कौन से लोग इसको उपयोग में ले सकते हैं उसके बारे में मैं चर्चा कर रहा हूं कि जैसे किसी का टूरिस्ट डेस्टिनेशन पे कोई रेस्टोरेंट है तो वहां पर ये बहुत सुंदर लगता है, कंफर्टेबल होता है, लोग अट्रैक्ट होते हैं। आप एक हाट, एक छपरा जिसको इंग्लिश में बाम्बू हाट कहते हैं, वो बनवा सकते हैं। कोई अच्छा ढाबा है, वहाँ पर बनवा सकते हैं, जहाँ पर पब्लिक इजीली आए और इंजॉय करे और कंफर्ट जोन में रहे। और जैसा कि बताया हमने, देखने में तो अट्रैक्टिव होता ही है, तो ये आप कर सकते हैं। और आजकल जानते ही हैं सेल्फी का दौर है, कहीं भी लोग जाते हैं, कुछ भी खाते हैं, कहीं भी घूमते हैं तो तुरंत सेल्फी क्लिक करते हैं, शेयर करते हैं। तो ये एक यूनिक चीज़ है। तो यहाँ पर सेल्फी पॉइंट भी बन सकती है कि लोग आएंगे, सेल्फी लेंगे, इस बहाने से आपके कस्टमर भी बढ़ेंगे। तो और कुछ लोग जो एकदम सिटी में है, भाग दौड़ से ऊब गए हैं, अब कुछ सुकून के पल अपने फार्म हाउस में बिताना चाहते हैं या तो अपने खेत में बिताना चाहते हैं, तो वो जो है वो भी bamboo house का निर्माण करवा सक करवा के बहुत ही सुकून से, शांति से, प्राकृतिक पर्यावरण के बीच रहकर नेचुरल चीज़ों का आनंद ले सकते हैं। साथ साथ में जैसा कि मैंने बताया कि जो बड़े बड़े जैसे कहीं कहीं आयोजन होता है, जैसे बाबा बागेश्वर का आयोजन हो रहा है, कोई संत महात्मा बड़े आते हैं, या अपना नवरात्र चल रहा है, या सावन चल रहा है, या कोई बड़े महात्मा या ज्ञानी पुरुष आ रहे हैं, तो वहाँ भी पंडाल का निर्माण होता है bamboo house के लिए। बड़े बड़े रिजॉर्ट में भी अब bamboo house का निर्माण होता है। चाइनीज कॉर्नर है, वहाँ भी इसका निर्माण होता है कि जिस जिससे एक अट्रैक्शन होता है और कंफर्ट जोन भी होता है। तो इसका आशा करता हूं कि इसका क्या इस्तेमाल होता है आप समझ गए होंगे। और अगर कोई भी इंटरेस्टेड हो तो इसमें देखिए कई क्राइटेरिया होती है। इसकी आयु लगभग पाँच साल से पच्चीस साल और आगे भी बढ़ाई जा सकती है, वैसा मटेरियल इसमें डाला जाता है। अगर मड का भी इस्तेमाल होता है सपोर्ट के लिए और भी मटेरियल लगते हैं इसमें, तो आप मनचाहे साइज का, मनचाहे डिजाइन का और जैसा आपको ड्यूरेशन चाहिए, ड्यूरेबिलिटी जितनी चाहिए, वैसा आप हमारे यहाँ से जुड़कर bamboo house का निर्माण करवा सकते हैं। और जिनको भी ये bamboo house की आवश्यकता हो, पूरा एस्टीमेट लेना हो और हमसे जुड़कर काम करना हो, तो वो दिए गए नंबर पे ज़रूर कॉल करें, उनको पूरा नॉलेज मिलेगा। और अगर दोस्तों हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो और तो ज़रूर से वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.